हेलो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास। आज की क्लास में हम करेंगे ल्यूसेंट बुक के जो हजार क्वेश्चन की सीरीज हमने चलाई है उसका अगला पार्ट करेंगे। इससे पहले हमने हिस्ट्री और पॉलिटी के सौ सौ क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं। आज की हमारी क्लास में जो है ज्योग्राफी के जो है सौ क्वेश्चन होंगे। तो इसमें हम वन लाइनर क्वेश्चन करेंगे, ऐसे क्वेश्चन करेंगे जो मोस्ट इंपोर्टेंट हो, जो अब तक की परीक्षा में जो आए हुए हो या जो आने की जिनकी संभावना हो। ये सभी एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? जो जो सबसे चमकीला ग्रह है वह कौन सा है? वह शुक्र ग्रह है, जो सबसे चमकीला ग्रह है। इसके बाद में किस ग्रह को बोना ग्रह माना जाता है? तो जो बोना ग्रह है वो किसको कहा जाता है? ये प्लूटो को जो है बोना ग्रह कहा जाता है। क्या, कैसा ग्रह है ये? प्लूटो, प्लूटो जो है ये बोना ग्रह इसको माना जाता है। नेक्स्ट है, विश्व के सबसे बड़े द्वीप कौन से है? जो सबसे बड़ा द्वीप है वह कौन सा है विश्व का? ये जो ग्रीनलैंड है ये विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। नेक्स्ट है, भारत के उपग्रह प्रक्षेप प्रक्षेपण केंद्र कहाँ है? जो उपग्रह कहाँ से प्रक्षेपित किया जाता है वो केंद्र कहाँ है? ये जो श्रीहरिकोटा है यहाँ से उपग्रह प्रक्षेपित किए जाते हैं। नेक्स्ट है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो कहाँ स्थित है ये? ये मुंबई में जो है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र स्थित है। नेक्स्ट है, स्वेज नहर किसे जोड़ती है? जो स्वेज नहर है वो किनको जोड़ती है? ये भूमध्य सागर और लाल सागर को आपस में जोड़ती है। किनको जोड़ती है? भूमध्य सागर और जो लाल सागर है इनको कौन सी नहर जोड़ती है? ये स्वेज नहर जोड़ती, जोड़ती है। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि जो स्वेज नहर है वह किनको जोड़ती है? तो ये भूमध्य सागर और लाल सागर को आपस में जोड़ती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, इसके फिर से आने की संभावना है, तो इसको जरूर याद रखिए। स्वेज नहर जो है किनको जोड़ती है? भूमध्य सागर और लाल सागर को आपस में जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर परिवार का नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो जो सबसे बड़ा ग्रह है वह कौन सा है? जो सबसे बड़ा ग्रह है वह बृहस्पति है और इसके उपग्रह कितने हैं? इसके 92 उपग्रह है, जो कि सबसे ज्यादा उपग्रह वाला ग्रह है। कौन सा है? बृहस्पति है, जिसके सबसे ज्यादा उपग्रह है। कितने हैं? 92 उपग्रह है इसके। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है।
कि सबसे ज्यादा उपग्रह है वो किसके है? तो वो बृहस्पति के है। कितने हैं? 92 है। नेक्स्ट है, सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो कौन सा है बृहस्पति के बाद में बड़ा ग्रह? तो ये शनि ग्रह है। नेक्स्ट है, शब्द स्टेप्स किस बायोफील्ड से जुड़ा है? जो स्टेप है वो किस बायोफील्ड से जुड़ा है? इसका क्या मतलब होता है? ये होते हैं घास का मैदान। क्या है स्टेप? ये घास के मैदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका में चारागाह को क्या कहा जाता है? जो द-, जो दक्षिण अफ्रीका के जो चारागाह है उनको क्या कहा जाता है? एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो उनको पंपास कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दक्षिण अफ्रीका के जो चारागाह है उनको पंपास कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी अमेरिका में कौन से समशीतोष्ण घास के मैदान है? जो उत्तरी अमेरिका के जो समशीतोष्ण घास के मैदान है उनका क्या नाम है? ये प्रियरी जो नाम है इनका क्या है? प्रियरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उष्ण कटिबंधीय घास स्थल को कहा जाता है। जो उष्ण कटिबंधीय घास स्थल है उनको क्या कहा जाता है? तो उनको सवाना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सवाना कहा जाता है। उष्ण कटिबंधीय घास जो घास स्थल है उनको सवाना कहा जाता है। नेक्स्ट है, कहाँ पर दिन और रात बराबर होते हैं? तो कहाँ होते हैं? ये जो विषुवत रेखा है इस पर जो दिन और रात है वो बराबर होते हैं। नेक्स्ट है, नामदफा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो जो नामदफा राष्ट्रीय उद्यान है वो किस राज्य में है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। कहाँ स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है, मानस पशु अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? जो मानस पशु अभ्यारण्य है वो किस राज्य में है? तो ये असम राज्य में स्थित है। कौन सा है? मानस पशु अभ्यारण्य। और नामदफा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? ये अरुणाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट है, पंचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र कहाँ है? जो पंचमढ़ी है वो कहाँ है? पंचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र तो ये मध्य प्रदेश में है। इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है कि जो पंचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र है वो कौन से राज्य में है? तो ये मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट है, केबुल लामजाओ दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, वो किस राज्य में है? जो केबुल लामजाओ है वो किस राज्य में है? ये मणिपुर राज्य में है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, फिर से आने के चांसेस है। तो जो केबुल लामजाओ है वो कौन से राज्य में है? ये मणिपुर राज्य में है और ये दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। कैसा है? तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट है, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो जो नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान है वो किस राज्य में है? तो ये कर्नाटक राज्य में है। कौन से में है? कर्नाटक राज्य में है नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट है।
श्वेत क्रांति से किसका संबंध है? जो श्वेत क्रांति है वो किससे संबंधित है? तो ये दुग्ध उत्पादन से जो संबंधित है। कौन सी है? श्वेत क्रांति है, किससे संबंधित है? दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। और इसके जनक किसको कहा जाता है? ये वर्गीज कुरियन को जो है इसका जनक कहा जाता है। नेक्स्ट है, नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित है? ये मछली उत्पादन से जो नीली क्रांति संबंधित है। जितनी भी क्रांतियां हैं कौन सी किससे संबंधित है, सारी याद होनी चाहिए। नेक्स्ट है, बीटी बीज जो है संबंधित है, जो किससे है संबंधित? ये कपास की है। किस्म है किसकी है? कपास की है। जो बीटी बीज है वो कपास से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की भगिनी ग्रह किसे कहा जाता है? जो पृथ्वी की भगिनी है या पृथ्वी की बहन है, जो किसको कहा जाता है, कौन से ग्रह को कहा जाता है? ये जो है शुक्र ग्रह को कहा जाता है। पृथ्वी की भगिनी किसको कहते हैं? शुक्र ग्रह को कहा जाता है। नेक्स्ट है, पृथ्वी का सूर्य के अधिकतम पास होना क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? जो पृथ्वी का जो है सूर्य के जब ज्यादा पास होती है, वो एकदम पास में होती है, तो उसको क्या कहते हैं? उसको उपसौर कहते हैं। और पृथ्वी का सूर्य से अधिकतम दूरी पर होना क्या कहलाता है? ये अपसौर कहलाता है। जब पृथ्वी दूर होती है, अधिकतम दूरी पे होती है, तो उसको अपसौर कहते हैं। नेक्स्ट है, पृथ्वी की आकाशगंगा गैलेक्सी को क्या कहा जाता है? तो पृथ्वी की आकाशगंगा है वो क्या है, कौन सी है? ये मंदाकिनी है, जो पृथ्वी की आकाशगंगा है या पृथ्वी की गैलेक्सी को क्या कहते हैं? ये मंदाकिनी कहा जाता है। नेक्स्ट है, पृथ्वी किसकी आकाशगंगा में स्थित है? जो पृथ्वी है वो कौन सी आकाशगंगा में स्थित है? तो ये मंदाकिनी आकाशगंगा में स्थित है। किसमें है? मंदाकिनी आकाशगंगा में स्थित है। नेक्स्ट है, पृथ्वी में दिन और रात किस कारण से होते हैं? तो किस कारण से होते हैं? ये घूर्णन गति के कारण से जो है पृथ्वी में दिन और रात होते हैं। नेक्स्ट है, कावेरी जल विवाद किन राज्यों के बीच में है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है कि जो कावेरी जल विवाद है वो कौन कौन से राज्यों के बीच में है? तो ये कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में है। कौन से राज्य है? कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में जो है कावेरी जल विवाद है। नेक्स्ट है, कावेरी नदी कहाँ गिरती है? तो कहाँ गिरती है? ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। और कावेरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? उद्गम स्थल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो कावेरी का उद्गम स्थल कौन सा है? ये कर्नाटक के कूर्ग जिले में स्थित ब्रह्मगिरी पहाड़ी के तुंगभद्रा घाट पहाड़ से निकलती है। कहाँ से निकलती है? ब्रह्मगिरी पहाड़ी के तुंगभद्रा घाट पहाड़ से निकलती है। कहाँ? कर्नाटक में। और कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में ये गिरती है। नेक्स्ट है।
किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि जो है बिहार का शोक है किस नदी को कहा जाता है? कोसी नदी को जो है बिहार का शोक कहा जाता है। नेक्स्ट है, किस नदी को वृहद गंगा के नाम से जाना जाता है? जो वृहद गंगा के नाम से कौन सी नदी जानी जाती है? ये गोदावरी नदी को जो है वृहद गंगा के नाम से जाना जाता है। तो ये दक्षिण भारत की जो है प्रायद्वीपीय नदी है। नेक्स्ट है, कौन सी नदी अपना मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है? तो कौन सी है? ये कोसी नदी है जो अपना मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है। बार बार ये अपना मार्ग बदलती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी उड़ीसा का शोक कही जाती है? जो ओडिशा का जो शोक है किस नदी को कहा जाता है? ये जो ब्राह्मणी नदी है इसको ओडिशा का शोक कहा जाता है। नेक्स्ट है, कौन सी नदी कपिल जलधारा प्रपात का निर्माण करती है? कौन सी करती है? ये जो नर्मदा नदी है वो कपिल जलधारा प्रपात का का निर्माण करती है। किसका करती है? कपिल जलधारा प्रपात का निर्माण करती है। कौन सी नदी बंगाल का शोक कही जाती है? तो कौन सी कही जाती है? ये जो दामोदर नदी है इसको बंगाल का शोक कहा जाता है। किसको कहा जाता है बंगाल का शोक? ये दामोदर नदी को जो है बंगाल का शोक कहा जाता है। और ओडिशा का शोक किसको कहा जाता है? ब्राह्मणी नदी को कहा जाता है। और बिहार का शोक कोसी नदी को कहा जाता है। कपिल जलधारा प्रपात कौन सी नदी का निर्माण करती है? कपिल जलधारा प्रपात का निर्माण कौन सी नदी करती है? ये नर्मदा नदी करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी विश्व का सबसे बड़ा द्वीप मांजुली द्वीप बनाती है? तो कौन सी नदी बनाती है? ये ब्रह्मपुत्र नदी है जो कि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है मांजुली द्वीप, उसका निर्माण करती है। नेक्स्ट है, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? किस नाम से जानी जाती है? ये मेघना के नाम से जानी जाती है। किस नाम से? मेघना के नाम से जानी जाती है। जब गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां मिलती है तो बाद में इनकी जो जलधारा है वो किस नाम से जानी जाती है? मेघना के नाम से जानी जाती है। नेक्स्ट है, पृथ्वी की ऊपरी परत को क्या कहते हैं? तो एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है कि जो पृथ्वी की ऊपरी परत है उसको क्या कहते हैं? इसको भूपट्टी कहते हैं। क्या कहते हैं? भूपट्टी कहा जाता है। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ स्थित है? तो कहाँ स्थित है? ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है। कहाँ? बंगाल की खाड़ी में जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह स्थित है। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? एग्जाम में बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, कौन सी है? सैंडल पीक जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है। कौन सी है? सैंडल पीक है। नेक्स्ट है, अरावली पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? तो क्या कहा जाता है इसको? कौन सा है सबसे ऊंचा पर्वत शिखर अरावली पर्वत का? ये गुरु शिखर जो है अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर है। नेक्स्ट है।
भारत के किस राज्य को चीनी का कटोरा कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? ये उत्तर प्रदेश को जो है चीनी का कटोरा कहा जाता है। जितने भी भौगोलिक नाम है राज्यों के सारे याद होना चाहिए। नेक्स्ट है, एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? किस नाम से जाना जाता है? ये सागर माथा के नाम से जो है एवरेस्ट को नेपाल में जाना जाता है। नेक्स्ट है, एशिया में विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? कौन सा है? ये सुंदरबन का जो डेल्टा है वो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। और कौन सी नदी इसका निर्माण करती है? ये जो ब्रह्मा ब्रह्मा और गंगा है, इसकी जो संयुक्त जलधारा है ये कौन सा डेल्टा बनाती है? ये सुंदरबन डेल्टा बनाती है। कौन सी नदियां बनाती है? गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां, जो कि है सुंदरबन डेल्टा बनाती है। कहाँ पे है ये? पश्चिम बंगाल में है। <clears throat> नेक्स्ट है, एशिया में <clears throat> विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? कौन सा है? ये पामीर का पठार है। कौन सा है सबसे ऊंचा पठार? ये पामीर का पठार है। कितनी ऊंचाई है इसकी? पांच हजार मीटर है। नेक्स्ट है, एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? कौन सा है? हिमालय है, जो विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत है। नेक्स्ट है, एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो कौन सा है? ये माउंट एवरेस्ट है, जो कि सबसे ऊंचा शिखर है। कौन सा? माउंट एवरेस्ट है। और सबसे ऊंचा पर्वत ये हिमालय है। नेक्स्ट है, विश्व की सबसे गहरी झील का नाम क्या है? तो जो सबसे गहरी झील है उसका नाम क्या है? ये बेकाल झील है, जो कि विश्व की सबसे गहरी झील है। और कहाँ पे है? ये रूस में है। कहाँ है? रूस में है। बेकाल झील है, जो कि विश्व की सबसे गहरी झील है। नेक्स्ट है, एशिया में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र कहाँ है? तो कहाँ पे होती है सर्वाधिक क्षेत्र? जो वर्षा है वो कहाँ होती है सबसे ज्यादा? तो ये मानचिन राम में जो होती है। कौन सा है? मानचिन राम। कहाँ पे है? ये मेघालय भारत में जो है सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। नेक्स्ट है, विश्व का सर्वाधिक चाय उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? कौन सा है? ये भारत जो है विश्व में सर्वाधिक चाय उत्पादित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश को पूर्व का मोती कहा जाता है? तो किसको कहते हैं पूर्व का मोती? ये जो है श्रीलंका को जो है पूर्व का मोती कहा जाता है। किसको कहा जाता है? श्रीलंका को कहा जाता है। किस देश को पेगोडों का देश कहा जाता है? किसको कहा जाता है? म्यांमार को जो है पेगोडों का देश कहा जाता है। नेक्स्ट है, कटक किस नदी के किनारे बसा हुआ है? किसके किनारे बसा हुआ है? ये महानदी के किनारे जो है कटक बसा हुआ है। नदियों के किनारे बसे हुए सारे शहर याद होने चाहिए, पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट है, पशुपति मंदिर किस देश में है? तो किसमें है पशुपतिनाथ मंदिर? तो ये काठमांडू नेपाल में है। कौन सा है? पशुपतिनाथ मंदिर जो है काठमांडू नेपाल में है। नेक्स्ट है, पाक जल संधि किन दो देशों के बीच में है? किन के बीच में है? ये श्रीलंका और जो भारत के बीच में है। कौन सी जल संधि है? ये पाक जल संधि जो है भारत और श्रीलंका के बीच में है। नेक्स्ट है, अलमाटी बांध किस नदी में और कहाँ स्थित है? जो अलमाटी बांध है वो किस नदी पर है? ये कृष्णा नदी पर है और कौन से राज्य में है? कर्नाटक राज्य में है। नेक्स्ट है, बिहू किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? जो बिहू नृत्य है वो किस राज्य का है? ये असम राज्य का जो है प्रमुख लोक नृत्य है। कौन सा है? असम है। नेक्स्ट है, बोंग किस राज्य का सबसे लोकप्रिय लोक नृत्य है? तो कहाँ का है? ये झारखंड का है। कौन सा है? बोंग है। नेक्स्ट है, पिगमिलियन पॉइंट किस पॉइंट का अन्य नाम है? तो किसको कहा जाता है पिगमिलियन पॉइंट? ये इंदिरा पॉइंट को जो है पिगमिलियन पॉइंट भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, झीलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो झीलों का अध्ययन क्या कहलाता है? ये लिम्नोलॉजी है, जो क्या कहलाता है? झीलों का अध्ययन कहलाता है। क्या कहते हैं झीलों के अध्ययन को? लिम्नोलॉजी जो है झीलों के अध्ययन को कहा जाता है। नेक्स्ट है, कुल्लू घाटी किसके बीच स्थित है? जो कुल्लू घाटी है वो किसके बीच स्थित है? ये धौलाधर और पीर पंजाल जो श्रेणी है उनके बीच में जो है कुल्लू घाटी स्थित है। नेक्स्ट है, भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना किसकी सहायता से की गई थी? तो कौन से देश की सहायता से जो है भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई थी? तो ये रूस की जो है सहायता से भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा नांगल बांध जो है किस नदी पर बना हुआ है? कौन सी पर है? ये सतलज नदी पर है। कौन सा है? भाखड़ा नांगल बांध है जो कि भारत का सबसे ऊंचा बांध है। नेक्स्ट है, टिहरी बांध किस नदी पर बनाया गया है? जो टिहरी बांध है वो किस नदी पर बनाया गया है? ये भागीरथी नदी पर बनाया गया है। <clears throat> कौन सा बांध बनाया गया है? टिहरी बांध है। नेक्स्ट है, भारत के किस जोन में दो रेलवे जोन का मुख्यालय है? तो किसमें है? ये मुंबई में जो है दो रेलवे जोनों का मुख्यालय है। नेक्स्ट है, भारत का सबसे घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो जो सबसे ज्यादा आबादी है वो किस राज्य में है? ये बिहार में है। कौन है सबसे घनी आबादी वाला राज्य? ये बिहार है। नेक्स्ट है, उस राज्य का नाम बताइए जिसमें जनसंख्या घनत्व सबसे कम है। तो किसमें सबसे कम जनसंख्या घनत्व है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में जो है सबसे कम जनसंख्या घनत्व है। कितना है? सत्रह है।
नेक्स्ट है, भारत की जनसंख्या में नकारात्मक वृद्धि दर किस दशक में दर्ज की गई थी? तो कब की गई थी? ये 1911 से जो 1921 के बीच में जो है सबसे कम नकारात्मक वृद्धि दर दर्ज की गई थी। जनसंख्या में जो है नकारात्मक वृद्धि दर्ज कब की गई थी? 1911 से 1921 के बीच में। नेक्स्ट है, किस राज्य में महिला साक्षरता दर सबसे अधिक है? किसमें है महिला साक्षरता सबसे अधिक? तो ये केरल राज्य में जो है साक्षरता दर सबसे अधिक है। नेक्स्ट है, अंटार्कटिका में अनुसंधान करने के लिए भारत सरकार द्वारा स्थापित अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? तो कौन सा अनुसंधान केंद्र है अंटार्कटिका में भारत का? तो ये है दक्षिणी गंगोत्री। कौन सा है? दक्षिणी गंगोत्री। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय वनस्पतिक अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो कहाँ है ये अनुसंधान संस्थान? तो ये लखनऊ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुकी किस राज्य से संबंधित है? जो कुकी है किस राज्य से संबंधित है? ये मणिपुर से संबंधित है। कौन सी? कुकी। नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा आदिवासी समुदाय है। तो कौन सा है सबसे बड़ा आदिवासी समुदाय? ये जो गोंड है वो भारत का सबसे बड़ा आदिवासी समुदाय है। नेक्स्ट है, भारत में स्थापित पहला परमाणु संयंत्र कौन सा है? तो कौन सा है? ये तारापुर जो है भारत का पहला परमाणु संयंत्र है। नेक्स्ट है, पूर्वी तटीय मैदान का दूसरा नाम क्या है? तो क्या है पूर्वी तटीय मैदान का जो दूसरा नाम है? तो ये कोरोमंडल तटीय मैदान है। क्या है? कोरोमंडल जो है पूर्वी तटीय मैदान का दूसरा नाम है। क्या है? कोरोमंडल तटीय मैदान। नेक्स्ट है, कौन सा देश भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा को सबसे कम साझा करता है? तो जो सबसे कम सीमा साझा कौन सा देश करता है? ये अफगानिस्तान करता है। और सबसे अधिक कौन करता है? ये बांग्लादेश जो है सबसे अधिक सीमा साझा करता है। नेक्स्ट है, केरल का तट का दूसरा नाम क्या है? जो केरल का तट है उसको और किस नाम से जाना जाता है? तो इसको मालाबार तट भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है केरल के तट को? मालाबार तट भी कहा जाता है। एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, लक्षद्वीप समूह कहाँ है? तो ये कहाँ है? ये अरब सागर में है। जो कि लक्षद्वीप समूह है वो अरब सागर में है। नेक्स्ट है, अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह को अलग किया जाता है। तो कौन से चैनल के द्वारा इनको अलग किया जाता है? अंडमान और निकोबार द्वीप को कौन सा चैनल अलग करता है? ये दो दस डिग्री चैनल है वो इन दोनों को अलग करता है। नेक्स्ट है, पश्चिम बंगाल की सीमा कितने देशों से लगती है? तो कितने देशों से लगती है? तो ये तीन देशों से जो है पश्चिम बंगाल की सीमा लगती है। कौन कौन से? बांग्लादेश, नेपाल और भूटान।
कौन से देश है? बांग्लादेश है, नेपाल है और भूटान है, जो पश्चिमी बंगाल की जो सीमा है इन तीन देशों से लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सिलिकॉन वैली किस शहर को कहा जाता है? तो किसको कहते हैं? ये बेंगलुरु को जो है सिलिकॉन वैली कहा जाता है। नेक्स्ट है, भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो कौन सी है? ये के टू जो है भारत की सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट है, भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? कौन सी है? ये अरावली जो है सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोजिला दर्रा किन को जोड़ता है? तो कौन से दो शहरों को जोड़ता है? ये श्रीनगर को लेह से जो जोड़ता है, कौन सा दर्रा जोड़ता है? ये जोजिला दर्रा जोड़ता है। नेक्स्ट है, कुल्लू घाटी किस पर्वत श्रृंखला के बीच स्थित है? तो किसमें स्थित है? ये धौलाधर और पीर पंजाल जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं इनके बीच में जो है कुल्लू घाटी स्थित है। नेक्स्ट है, पाल घाट किन राज्यों को जोड़ता है? किन को जोड़ता है? ये केरल और तमिलनाडु को जो है पाल घाट जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतलज और काली नदियों के बीच स्थित हिमालय के हिस्से को किस नाम से जाना जाता है? जो सतलज और काली नदियां हैं इनके बीच में जो हिमालय स्थित है इसको किस नाम से जाना जाता है? तो इसको कुमायूं हिमालय कहा जाता है। कौन सा हिमालय है? कुमायूं हिमालय जो है सतलज और काली नदी के बीच में स्थित है। <clears throat> नेक्स्ट है, सह्याद्री पर्वतमाला भी कहा जाता है। किसको कहा जाता है? ये पश्चिमी घाट को जो है सह्याद्री पर्वतमाला कहा जाता है। किसको कहा जाता है? पश्चिमी घाट को क्या कहा जाता है? सह्याद्री पर्वतमाला कहा जाता है। नेक्स्ट है, लोनार झील कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया एग्जाम में। लोनार झील जो है कहाँ स्थित है? ये महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिव समुद्रम किस नदी द्वारा निर्मित जलप्रपात है? तो किसके द्वारा निर्मित किया गया है? ये कावेरी नदी के द्वारा निर्मित है जलप्रपात है। कौन सा? शिव समुद्रम है। नेक्स्ट है, जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो किस पर स्थित है ये? ये शरावती नदी जो है कर्नाटक में। कौन सी है? शरावती नदी के ऊपर है। कौन सा? जोग जलप्रपात है। नेक्स्ट है, लेटेराइट मिट्टी किस राज्य में पाई जाती है? तो कौन से में पाई जाती है? ये केरल और महाराष्ट्र में जो है लेटेराइट मिट्टी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है, तिब्बत में किस नदी को सांगपो कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? ये ब्रह्मपुत्र नदी को जो है सांगपो कहा जाता है। कहाँ से निकलती है? ये मानसरोवर से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में गिरती है। नेक्स्ट है, भारत की कौन सी नदी विभ्रांश घाटी से होकर बहती है? तो कौन सी जो नदियां हैं वो विभ्रांश घाटी से होकर बहती है? तो ये नर्मदा, ताप्ती और दामोदर जो है भारत की ऐसी नदियां हैं जो विभ्रांश घाटी से होकर बहती है।
नेक्स्ट है, भारत में तलछट ले जाने वाली प्रमुख नदी कौन सी है? तो ये गंगा नदी है। इसके अलावा ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदियां भी जो है तलछट ले जाती है। नेक्स्ट है, भारत में सबसे बड़े भारत में सबसे बड़े वन आच्छादित वन कौन से हैं? तो कौन से है वन आच्छादित वन? तो ये है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन जो है सबसे बड़े वनाच्छादित वन है। नेक्स्ट है, सुंदरबन वन को क्या कहा जाता है? जो सुंदरबन वन है इसको क्या कहा जाता है? इनको मैंग्रोव भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मैंग्रोव कहा जाता है। नेक्स्ट है, भारत में किस प्रकार की बिजली का सबसे अधिक उत्पादन होता है? तो किसका होता है? ये जो तापीय बिजली है इसका भारत में सबसे अधिक उत्पादन होता है। नेक्स्ट है और लास्ट है, हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो किस पर बनाया गया है? ये महानदी पर जो है हीराकुंड बांध बनाया गया है, जो कि भारत का सबसे लंबा और बड़ा बांध है। कैसा बांध है? भारत का सबसे लंबा बांध है। कौन सा है? हीराकुंड बांध है। कौन सी नदी पर है? महानदी पर है। और कौन से राज्य में है? उड़ीसा राज्य में है। तो दोस्तों ये हमारे सौ क्वेश्चन ज्योग्राफी के कंप्लीट हुए। अब अगला हमारा जो वीडियो होगा वो हमारा साइंस के क्वेश्चन पे होगा, जिसमें हम केमिस्ट्री, बायोलॉजी और जो है फिजिक्स के क्वेश्चन लाएंगे। तो आप वीडियो को जरूर देखिए, पूरा पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.